Hello Students, आज हम स्टार्ट करने वाले हैं क्लास टेंथ का chapter number seven coordinate geometry, जो कि टर्म वन के सिलेबस में है और आपके आने वाला है। ठीक है, coordinate geometry, इसके बारे में हमने क्लास नाइन्थ में भी थोड़ा बहुत पढ़ा है। अब क्लास टेंथ में उससे एक लेवल अप हमारे में आने वाला है। अब यहाँ पे सबसे पहली चीज़ आती है distance formula. ये एक्सरसाइज पूरी तरीके से फॉर्मूला बेस्ड है। अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं हुआ, समझ में नहीं आया, तो आप ये क्वेश्चंस नहीं कर पाएंगे। सबसे पहले आपको इनके फॉर्मूलेज प्रॉपर तरीके से कवर अप कर लेने हैं। 7.1 में जो फॉर्मूला यूज़ होने वाला है, सबसे पहले मैं उसी फॉर्मूले की बात कर रही हूँ जो कि है distance formula. Coordinate geometry क्या है? जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के थ्रू हमें पॉइंट्स मिलते हैं, उन पॉइंट्स के टू पार्ट्स रहते हैं coordinate geometry, जिसके एक्स, एक्स का पार्ट एंड वाई का। जैसे सपोज कीजिए यहाँ पर एक मैंने ये पॉइंट लिया, ये पॉइंट पी है, ठीक है। अब इस पॉइंट पी के मुझे कोऑर्डिनेट्स पता लगाने हैं, तो क्या होगा, मैं यहाँ से मेजर करके एक्स की वैल्यू यहाँ लिखूंगी और यहाँ से मेजर करके वाई की लिखूंगी। ये जो एक्स और वाई है, ये है इस पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट्स। और coordinate geometry मींस कोऑर्डिनेट से रिलेटेड ही पूरी इसकी स्टोरी, हिस्ट्री सब कुछ इसमें आती है। अब distance formula, distance formula क्या हो गया है, अभी तक आपको बताया गया कि कोऑर्डिनेट्स क्या होते हैं। अब इसमें आगे आया है distance formula. Distance formula क्या है, सपोज कीजिए ये P है, ये Q है, टू पॉइंट्स हैं। इस P के जो कोऑर्डिनेट्स हैं हम लोग कर लेते हैं एक्स वन वाई वन, ठीक है। और जो Q के कोऑर्डिनेट्स हैं वो क्या होंगे, एक्स टू वाई टू, इन दोनों के कोऑर्डिनेट्स। अब क्योंकि फॉर्मूले से आपको क्लियर होगा, distance formula मींस P और Q के बीच में कितना डिस्टेंस है, P और Q के बीच में कितना डिस्टेंस है, मींस ये जो लाइन है इस लाइन की लेंथ कितनी है, डिस्टेंस इन दोनों के बीच में डिफरेंस कितना है, ये चीज पता लगाने के लिए distance formula यूज होता है। और वो distance formula क्या है हमारा, ये देखिए पी क्यू, इसका distance formula है root x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square. X one x two ये देखिए P के कोऑर्डिनेट्स हैं x1 y1 और Q के कोऑर्डिनेट्स हैं x2 y2। तो यहाँ पर हमें कोऑर्डिनेट्स की वैल्यू पता होगी, तो यहाँ पे सिंपली हमें सिर्फ फॉर्मूले में रखते जाना है। X2 किसका होगा, Q का, x1 किसका है, P का। ये distance formula है। अब इसी में सपोज कीजिए अगर आपसे कहा जाए कि ओरिजिन से इस P का डिफरेंस बताइए, एक पॉइंट O है और दूसरा है P, तो इन दोनों के बीच की दूरी बताइए। तो आप ये देखिए ओरिजिन पे जो कोऑर्डिनेट्स होते हैं वो क्या होते हैं, 0 0, x की वैल्यू भी 0 होती है और y की वैल्यू भी 0 होती है। इसका मतलब x2 माइनस x1 जब आप करेंगे तो उसमें से एक x की वैल्यू क्या होगी, 0 होगी। तो हमें फॉर्मूला क्या मिल जाएगा, x square plus y square. ये फॉर्मूला तब है जब दो पॉइंट्स अलग अलग हमें दिए हों और उस पे हमें फाइंड आउट करना है। ये वाला फॉर्मूला तब यूज करना है जब ओरिजिन की बात की जाए, जिसमें एक पॉइंट ओरिजिन पे हो, तब ये फॉर्मूला यूज होता है।